नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या WHATSAPP कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
दोस्तों, ग्राम विकास अधिकारी की पुनर्परीक्षा को ध्यान में रखते हुए स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज की ओर से फ्री इनिशिएटिव लगातार दिए जा रहे हैं और मॉक टेस्ट हमने स्टार्ट कर दिए हैं, जैसे कि आपकी मांग थी। थोड़ा सा लेट ज़रूर हो गया है, लेकिन हम सारे मॉक आपको देंगे, चाहे सेक्शन वाइज हो या फुल लेंथ हो, आपको अभ्यास का भरपूर मौका अभी भी मिलेगा और पर्याप्त समय अंतराल के साथ मिलेगा, ठीक है। तो ये सेक्शन वाइज मॉक टेस्ट है, सामान्य जानकारी से जुड़ा हुआ है, जनरल अवेयरनेस से, और ये मॉक टू है, इससे पहले मॉक वन आ चुका है, उसको एक बार देख लीजिएगा, आधे घंटे का वीडियो है, ज़्यादा लंबा नहीं। चलिए देखते हैं इसे। पचास प्रश्न है, जैसे कि परीक्षा में आपको एक सेक्शन में मिलते हैं। पूछा गया है, ध्यान से देखें, बाइलिंगुअल फॉर्मेट है, आप अपनी सुविधा अनुसार भाषा का चयन कर सकते हैं। पूछा गया है कि in which of the following session of Indian National Congress the Congress party splits into extremist and moderates, यानी उदारवादी और यहाँ आप देख रहे हैं उदारवादी और उग्रवादी, या आप कह लीजिए नरमपंथी और गरमपंथी में विभाजित हो गई थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। तो ये कौन सा और कब हुआ अधिवेशन था, असल में आपको ये बताना है। ध्यान से देखिए, यहाँ समय दे रखा है और जगह का नाम दिया है। करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए इसका हो जाएगा ए वाला। ये सूरत अधिवेशन था, जूतम पैजार की नौबत आ गई थी और ये 1907 का समय था। बंग भंग के बाद कांग्रेस में बिखराव होने लगता है, जो कि अंत में जाकर 1916 में एक बार फिर से जुटता हुआ दिखाई देता है, यानी समाधान दिखाई देता है। तो 1907 में विभाजन हो गया, गरमपंथी अपनी राह पे हो गए और नरम दल वाले अपनी राह पे। इसके बाद प्रश्न संख्या दो को देखते हैं। यहाँ पर कहा गया चौरी चौरा की जो घटना थी, ठीक है, चौरी चौरा की घटना निम्नलिखित में से कौन से वायसराय के शासनकाल में हुई थी? ये रीजन किसका था बताइए, इसमें वायसराय का नाम आपको बताना है। रीडिंग का समय था, चेम्सफोर्ड का समय था, वेलिंगटन का समय था, या इरविन उस समय वायसराय था। प्रश्न संख्या दो, करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। ये रीडिंग का समय था, लॉर्ड रीडिंग का समय था और आप देख रहे हैं ये 1921 से लेकर 1926 तक शासन करते हैं रीडिंग, ठीक है। चौरी चौरा कांड होता है 4 फरवरी की रात में, ध्यान से देखिएगा, 4 फरवरी 1922 की रात रहती है, रात्रि का समय रहता है। ये न्यूज़ जो है ये अखबारों में छपती है 5 फरवरी की तारीख में, तो बहुत लंबे समय से और बहुत से जो प्रकाशन है, पुस्तक प्रकाशन है, वो इस भ्रम में रहते हैं कि 5 तारीख, नहीं, 5 तारीख को न्यूज़ पब्लिश होती है, लेकिन भारत सरकार के द्वारा ये कंफर्म किया गया है कि चौरी चौरा की जो डेट है वो 4 तारीख।
एक पुलिस थाने को उग्र भीड़ जो है वो फूंक देती है, आग लगा देती है और बहुत सारे लोग वहाँ पर जलकर मारे जाते हैं। गांधी जी ये कहते हैं कि मुझे ऐसी हिंसा मंजूर नहीं है, तो मैं अपना जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट है उसे ड्रॉप कर रहा हूँ। और लोग इससे असंतुष्ट होते हैं, गांधी जी का विरोध करते हैं। एक हद तक बात सही भी रहती है। तो यहाँ ए वाला ऑप्शन हमारा परफेक्ट। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अच्छा, आपके लिए क्वेश्चन है, चौरी चौरा है कहाँ पे, इसकी लोकेशन कहाँ पे? चलिए प्रश्न संख्या तीन को देखिए। इसमें कहा गया कि who among the following was not among the founders of Deccan Education Society. Deccan Education Society के फाउंडर या जो फाउंडिंग मेंबर्स थे उनमें से कौन इसमें एक नहीं है, जो शामिल न हो वो आपको चुनकर बाहर करना है। यानी बाकी तीन इसके संस्थापकों में आएंगे, संस्थापक सदस्यों में आएंगे, कोई एक इसमें शामिल नहीं होगा, वही आपको पकड़ना है। तो यहाँ महादेव गोविंद रानाडे का नाम दिया है, इसके अलावा वीजी चिपदोनकर है, गोपाल गणेश अगरकर है और बहराम जी एम मालाबारी है। तो ये जो थर्ड क्वेश्चन है ना, इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? डी होना चाहिए, दक्कन एजुकेशनल सोसाइटी। इसमें मालाबारी का कोई काम नहीं। दक्कन एजुकेशन सोसाइटी ये पुणे में स्टैब्लिश होती है, पहली चीज़ अट्ठारह सौ चौरासी का टाइम रहता है, और बाकी तीन जो आप देख रहे हैं वो इसके संस्थापक सदस्य थे। प्रश्न संख्या चार को देखते हैं। यहाँ पर कहा गया कि चंद्रगुप्त द्वितीय, इनके दरबार में नौरत्न हुआ करते थे। नौरत्नों का कॉन्सेप्ट जो है वो असल में चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, जिन्हें कि चंद्रगुप्त द्वितीय भी कहा जाता है गुप्त डायनेस्टी के, उन्हीं के शासनकाल में शुरू होता है। बाद में इसको कॉपी करके बहुत सारे रूलर जो हैं वो अपने दरबार में अप्लाई करते हैं। लेकिन जितनी आप कह सकते हैं डाइवर्सिटी ये नवरत्नों की थी, आप चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में देखेंगे, उतनी डाइवर्सिटी और किसी क्षेत्र में, किसी भी दरबार में आपको दिखती नहीं। मतलब हर व्यक्ति जो है वो अलग-अलग क्षेत्रों का मूर्धन्य हुआ करता था। तो आप ये बताइए कि इसमें से कौन से व्यक्ति एस्ट्रोनॉमर थे? यहाँ दिया हुआ है शंकु का नाम, वराह मिहिर का नाम, वररुचि का नाम दिया है और साथ, साथ में क्षपणक है। ये कहपनक नहीं है, जब अंग्रेजी से आप तोड़ेंगे ना तो ऐसा ही शब्द आएगा, असल में ये क्षपणक है, ऐसे लिखा जाएगा, ठीक। तो बताइए इसमें से एस्ट्रोनॉमर कौन थे? और प्रश्न संख्या चार जो है इसका सही जवाब हो जाएगा इसमें से बी वाला, ये वराह मिहिर थे, ठीक है। वराह मिहिर जो है ये खगोल शास्त्री थे। बाकी अगर आप देखें तो शंकु जो है ये वास्तुकार थे, यानी आर्किटेक्ट थे। व्याकरणविद के तौर पे आप वररुचि को देखते हैं और क्षपणक जो आप देख रहे हैं ना ये एस्ट्रोलॉजर थे, एस्ट्रोनॉमर नहीं थे, एस्ट्रोलॉजर थे, यानी ज्योतिषी। इसके बाद प्रश्न संख्या पाँच को देखते हैं। यहाँ पर देखें चतुर्थ बौद्ध परिषद यानी फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल, ये कौन से शासक के संरक्षण में आयोजित होती है, उस शासक का नाम आपको बताना है। चार कुल मिलाकर बौद्ध संगीतियां हुई हैं और अंतिम वाली बौद्ध संगीति में बौद्ध धर्म दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, हीनयान और महायान। और ये जो बौद्ध संगीति है ये होती है कुंडलवन यानी कश्मीर में।
समय किसका था, बस वही आपको पकड़ना है और करेक्ट आंसर इसका कनिष्क हो जाएगा। वसुमित्र तो उसमें अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की भूमिका में दिखाई देते हैं, लेकिन राजा उस समय था कनिष्क। इसके बाद प्रश्न संख्या छह को देखते हैं। पूछा गया कि निम्नलिखित में से किस पुरातात्विक स्थल से हड्डियों से बनी हुई कलाकृतियां और तीर और हड, मतलब हड्डियों से बनी हुई कलाकृतियां मिली हैं, साथ में कुछ तीर मिले हैं जो कि हड्डियों से बने हैं और हड्डियों से बने हुए ही आभूषण भी प्राप्त हुए हैं। यानी बहुत सारी चीज़ों को हड्डियों से बनाया जाता था ऐसा कहा जा रहा है। और उसके साक्ष्य हमें कहाँ से प्राप्त होते हैं, वो जगह आपको सेलेक्ट करनी है। तो ये सराय नाहर राय है या फिर बीरभानपुर है वेस्ट बंगाल में, या आपका महदहा है, ये सब जो यूपी वाले स्थान है वो भी दिए हुए हैं। और नॉन ऑफ दीज को तो आप देख ही रहे हैं। फिलहाल प्रश्न संख्या छः को आप ध्यान से देखें, करेक्ट आंसर इसका सी हो जाएगा। ये महदहा नाम की जगह है, ठीक है, महदहा उत्तर प्रदेश का, यहाँ से हड्डियों से बने हुए तमाम जो औजार हैं, चीज़ें हैं, वो प्राप्त हुई। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सात को देखते हैं। यहाँ इनकरेक्ट ऑप्शन आपको चुनकर बाहर निकालना है। तो तुगलकनामा के लेखक हैं अमीर खुसरो, ऐसा कहा गया है। बुलंद दरवाजा को अकबर ने बनवाया था। बहलोल खान लोदी, ये लोदी डायनेस्टी का संस्थापक था, ऐसा इसमें कहा जा रहा है। और नॉन ऑफ दीज का ऑप्शन दिया है, यानी गलत कुछ भी नहीं है। तो गलती आपको ढूंढनी है, देखें और बताएं। गलती असल में कहीं नहीं है, तो आप इसमें चुनेंगे किसको, डी वाले को, ठीक है। गलत तो कुछ भी नहीं है, सारी बातें ठीक ही दिखाई देती हैं। प्रश्न संख्या आठ को देखते हैं। यहाँ कहा गया कि who among the following Mughal emperor had granted the Diwani rights to the British East India Company after the defeat in battle of Buxar. अगर बैटल ऑफ बक्सर नहीं दिया होता ना तो हो सकता है कि आप दो मिनट सोचते आप में से कुछ, लेकिन यहाँ पर बैटल ऑफ बक्सर देकर आपका काम आसान कर दिया। आपको ये मालूम है कि उस समय कौन सा मुगल बादशाह था, बस उसी का नाम आपको पकड़ना है। तो बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी ये पूरी तरह से क्लाइव के हाथ में आ जाती है, यानी अंग्रेजों के हाथ में कुल मिलाकर आ जाती है। और इसको देने वाला इलाहाबाद की संधि होती है, देने वाला मुगल बादशाह कौन था? ये था आपका शाह आलम द्वितीय। और शाह आलम द्वितीय का नाम इसमें दिया ही नहीं है, तो हम किसको चुनेंगे? डी को चुनेंगे। शुजाउद्दौला तो उस समय अवध का नवाब था, इन्हीं तीनों की तो संयुक्त सेना लड़ रही थी, मतलब मीर कासिम जो कि अपदस्थ बंगाल का नवाब था, उस समय बंगाल का नवाब नहीं था, ये ध्यान दीजिएगा। मीर कासिम, शुजाउद्दौला और शाह आलम द्वितीय, इन लोगों की जो ज्वाइंट आर्मी है वो लोहा लेती है अंग्रेजों से और हार जाती है। इसके बाद प्रश्न संख्या नौ को देखते हैं। यहाँ पर कहा गया कि कौन सा मुगल शासक था जिसने कि नियामत खुदाई की स्थापना की थी। नियामत खुदाई ये है क्या, पहले तो यही पता होना चाहिए। और इसकी स्थापना करना और इसकी उपाधि को धारण करना, देखिए ये एक संस्था की तरह से काम करता था और इस, इसको एक उपाधि के तौर पे भी यूज़ किया जाता था। तो यहाँ पर बात हो रही है टाइटल की, ठीक है। मुगल बादशाह इस उपाधि को धारण करता है, ये व्यक्ति कौन है बताइए। यहाँ अलाउद्दीन खिलजी का नाम दिया हुआ है, तुगलक का नाम दिया है, गयासुद्दीन बलबन का नाम दिया है और औरंगजेब का नाम दिया है और प्रश्न में लिखा हुआ है मुगल शासक। तो आप आराम से पकड़ सकते हैं, देखिए और बताइए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा।
यहाँ पे हो जाएगा गयासुद्दीन बलबन। यहाँ जो प्रश्न पूछा गया है ना दोस्तों, उसमें मुगल शासक नहीं होना चाहिए था। ये कंफ्यूजन पैदा करने वाला यहाँ पे स्टेटमेंट दे दिया है, जो कि नहीं होना चाहिए। सीधा सीधा पूछा जाना चाहिए कि कौन सा ऐसा शासक था जिसने कि नियामत खुदाई का पद या जो उसकी उपाधि है उसको धारण किया था। तो ये गयासुद्दीन बलबन या सीधे तौर पे आप कहें तो बलबन हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और प्रश्न संख्या दस को देखते हैं। Which of the following year has been declared as the international year of millets मोटे अनाजों को प्रोत्साहित इस समय किया जा रहा है, क्योंकि इन्हें खाने का चलन और इसमें लोगों की रुचि उगाने में भी जो रुचि है किसानों की, वो खत्म होती जा रही है। तो ये जो मोटे अनाज हैं, ये पोषण के भरपूर स्रोत होते हैं। जो फेयर ग्रेन हम लोग सेवन करते हैं ना मतलब आटा और गेहूँ हम लोग खा रहे हैं गेहूँ से बना हुआ आटा, उसके अलावा चावल सुपर फाइन फाइन क्वालिटी का तो उसमें पोषक तत्वों की मात्रा उतनी ज़्यादा नहीं होती है जितनी कि इन मोटे अनाजों में होती है। जैसे कि ज्वार, बाजरा, जोनरी, रागी, सावा कोदो जैसे जो अनाज है वो पहले ही गायब हो चुके हैं। तो इसमें आप बताएँ कि अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष घोषित किया गया है, ये समय कौन सा है, साल कौन सा है, संयुक्त राष्ट्र के द्वारा ऐसा काम किया जाता है। और प्रश्न संख्या दस, करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा आपका 2023 लेटेस्ट, ठीक 2023 जो है वो इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स है। इसके बाद प्रश्न संख्या ग्यारह, यहाँ आगे ही एक बड़ा सा खाली स्थान है, उसमें आपको भरना होगा कि ये कौन सा विभाग या सरकार है। और इसके द्वारा हाल फिलहाल में पिंगली वेंकैया की 146वीं जयंती के मौके पे नई दिल्ली में तिरंगा उत्सव को आयोजित किया। ध्वज का डिज़ाइन इन्होंने तैयार किया था पिंगली वेंकैया ने, तो यहाँ ये तिरंगा उत्सव का आयोजन किया गया था इनकी 146वीं जयंती के उपलक्ष्य में। और किस सरकार या मंत्रालय के द्वारा इसको आयोजित किया गया था वो आपको बताना है। तो प्रश्न संख्या ग्यारह, ऐसे काम कौन करता है? अपनी संस्कृति और धरोहर को सजोने का काम ये संस्कृति मंत्रालय के जिम्मे होता है, तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। 2 अगस्त 2022 को इसका आयोजन किया गया था नई दिल्ली में। प्रश्न संख्या 12, यहाँ पूछा जा रहा है कि which of the following African country has recently launch coin coins called Mosi o Tunya, ठीक है, मोसी ओ तुन्या या मोई ओ तुन्या इसको कहा जाता है। ये सिक्के का नाम है असल में और ये सोने से बने हुए हैं, गोल्ड कॉइन्स है। आपको ये बताना है कि कौन सा अफ्रीकी देश इसको अपनी मुद्रास्फीति यानी जो इन्फ्लेशन है उसको कंट्रोल में करने के लिए लॉन्च किया है। इसको कोई शौकिया नहीं लॉन्च किया गया है, बल्कि मुद्रास्फीति की जो अनियंत्रित दर है उसको नियंत्रित करने के लिए लॉन्च किया गया है। तो ऐसा करने वाला देश कौन सा है ये आपको बताना है। यहाँ दिया हुआ है मालावी, नामीबिया, मेडागास्कर और नॉन ऑफ दीज. तो बारहवें प्रश्न को आपने देखा, इसमें से तो कोई नहीं है, है ना। ये अफ्रीकन कंट्री का यहाँ जिक्र किया गया है, तो ये असल में जिम्बाब्वे है, जुलाई 2022 की बात है। और मुद्रास्फीति को कंट्रोल करने के लिए सोने से बने हुए ये सिक्के हैं, इनका नाम है मोसियो तुन्या, इनको लॉन्च किया गया। तो यहाँ पर हम चुनेंगे डी वाले विकल्प को। इसके बाद प्रश्न संख्या तेरह को देख लेते हैं। केंद्र सरकार ने अगस्त 2022 में निम्नलिखित में से किस राज्य के मखाना को, मखाना आप व्रत में सेवन करते हैं या ऐसे भी, ठीक है, गोल गोल होता है सफ़ेद सफ़ेद, और वो गहरे पानी में होता है, मतलब कीचड़ वाला पानी होता है, गहरा थोड़ा होता है, उसमें ऊपर वो फैला होता है, उसकी बेल होती है, ठीक है। तो उस मखाना को भौगोलिक संकेतक टैग यानी जीआई टैग प्रदान किया गया है। राज्य कौन सा है ये आपको बताना है। तो आपने मखाना का जिक्र सुना होगा, मिथिला मखाना, ठीक है। मिथिला क्षेत्र कहाँ पे है? बिहार में। तो उससे आप बहुत आराम से पकड़ सकते हैं और इसका जो करेक्ट आंसर है वो अपना सी वाला हो जाएगा, यानी बिहार। बिहार का है ये मिथिला मखाना और इसको जीआई टैग प्राप्त हुआ था अगस्त 2022 में। इसके बाद प्रश्न संख्या 14 को देखते हैं। यहाँ पर कहा गया अल्वारो लॉरियो के बारे में। अल्वारो लॉरियो जो है एक व्यक्ति हैं, पहली चीज़, और इन्हें कौन से अंतर्राष्ट्रीय संगठन का नया चेयरमैन बनाया गया है, बस आपको ये बताना है। ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है कौन सा? तो यहाँ कुछ वर्ल्ड लेवल के जो ऑर्गेनाइजेशन है उनके नाम दिए हैं, जैसे कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी डब्ल्यू एच ओ है आपका, international fund for agricultural development है, या फिर यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम यानी यू एन डी पी है। इसमें से हम किस संस्था को चुनेंगे? करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। International fund for agricultural development, कृषि विकास कोष जो है, इसके नए अध्यक्ष के तौर पे अल्वारो लॉरियो को चुना गया है। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न यानी पंद्रहवें की ओर, और पंद्रहवां यहाँ पूछ रहा है हमसे कि supreme order of the chrysanthemum award 2022 ये किसको दिया गया है? इस पुरस्कार को प्राप्त करने वाले व्यक्ति कौन है ये आप बताइए। तो यहाँ पर व्यक्ति का नाम न देकर बल्कि उनके पद का नाम दिया हुआ है, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया के पूर्व प्रधानमंत्री या फ्रांस के पुराने पूर्व प्रधानमंत्री, या ऐसे ही यूएसए और जापान भी दिया हुआ है। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा इसमें से डी वाला, जापान। जापान सरकार के द्वारा supreme order of the chrysanthemum chrysanthemum सम्मान जो है ये पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे को दिया गया है मरणोपरांत, ठीक है, मृत्यु इनकी हो चुकी है। तो इसमें से हम करेक्ट आंसर डी को चुनते हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या 16 को देखते हैं। ग्रामीण आबादी के बीच जो गांव की जनसंख्या है उसके बीच में स्वास्थ्य सेवाओं को सुधारने के उद्देश्य से यहाँ कौन से राज्य की सरकार है जिसके द्वारा फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया है? ये एक प्रशंसनीय पहल कही जा सकती है। तो राज्य सरकार कौन सी है, राज्य का नाम बताइए। सही जवाब इसका हो जाएगा आंध्र। दक्षिण भारत में कई सारे राज्य जो है वो नवोन्मेषी चीज़ें किया करते हैं और आंध्र इसमें ये अच्छा काम कर रहा है, फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 17 को देखते हैं। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि which of the following country has recently become the fifth largest economy in the world by overtaking the UK. ठीक है, पहले यूनाइटेड किंगडम जो है वो पांचवी पोजीशन पे था, लेकिन अब इस देश ने उसे पीछे छोड़ दिया है और वो पांचवें पर काबिज हो गया है। तो बताइए ये देश कौन सा है? और करेक्ट आंसर इसका बी हो जाएगा, हम ही लोग हैं और कोई नहीं है। हमने अंग्रेज़ों को पीछे छोड़ दिया है, ठीक है। कभी ये हमारे यहाँ से वेल्थ ड्रेन करके ले जाया करते थे और आज हमने इन्हें धक्का देकर पीछे कर दिया है कि तुम छठवें पे रहो, हम पांचवें पे रहेंगे। तो ये बात। इसके बाद देखते हैं अठारहवें को, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2022, ये आप देख पा रहे हैं। इसमें भारत की रैंकिंग क्या है ये आपको बतानी है। साथ में ये भी पता होना चाहिए कि पहले स्थान पे कौन सा है, टॉप थ्री मालूम होना चाहिए और अपनी स्थिति मालूम होनी चाहिए। तो अपनी स्थिति बताइए।
तो ये आप देख रहे हैं अठारहवां, करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा बी। एक सौ पैंतीसवां स्थान है। जेंडर गैप रिपोर्ट में हम बहुत खराब स्थिति में हैं। और पहले स्थान पे इसमें कौन है? आइसलैंड है, उसके बाद फिनलैंड जो है वो सेकंड है, थर्ड है आपका नॉर्वे। ठीक, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 19 को देखें। Select the incorrect option from the following largest agricultural latest agricultural data जो है उसके हिसाब से। तो नवीनतम कृषि डेटा के हिसाब से महाराष्ट्र सबसे बड़ा सोयाबीन उत्पादक राज्य है, ऐसा कहा गया। इसमें से जो गलत है उसकी तलाश आपको करनी है। और भारत दुनिया में पांचवा सबसे बड़ा सोयाबीन का प्रोड्यूसर है। ब्राज़ील जो है वो सबसे बड़ा सोयाबीन का उत्पादक है, यानी लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ सोयाबीन है। देखें और बताएं, सोयाबीन की ही चर्चा हो रही है राज्य स्तर पर और विश्व स्तर पर, तो इसमें से गलत कौन सा है? करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, कुछ गलत नहीं है, सारी चीज़ें सही है, है ना। तो इसमें से हम डी को चुनते हैं। आगे बढ़ते हैं और प्रश्न संख्या 20 को देख लेते हैं। तो बीसवां आपसे पूछ रहा है कि अभी जो डाटा है एग्रीकल्चर का, उसके हिसाब से भारत में तंबाकू के उत्पादन में तीसरे स्थान पर कौन है, यानी पीछे वाले भी दो मालूम होने चाहिए। तो इसमें राज्यों के नाम दिए, तंबाकू के प्रोडक्शन के बारे विषय में देखिएगा। और ये जो बीसवां है ना, इसका सही जवाब इसमें से ए हो जाएगा, यूपी ही है इसमें तीसरे स्थान पे। वैसे पहले नंबर पे गुजरात था, उसके बाद ये 2022 के डाटा के हिसाब से गुजरात था, उसके बाद आंध्र था और तीसरे नंबर पर अपना यूपी। प्रश्न संख्या 21 को देखिए, यहाँ पर पूछा गया कि सहारनपुर जिला जो है ये कौन से राज्य की सीमा को स्पर्श करता है। Saharanpur district touches the border of which of the following state, देखिए और बताएं। और इसमें से हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी वाला, हिमाचल प्रदेश। छोटी सी सीमा लगती है हिमाचल प्रदेश की, डी वाले विकल्प को हमने चुना। बाकी अगर आप देखें तो राजस्थान से जो बॉर्डर लगता है वो आगरा और मथुरा का लगता है, छत्तीसगढ़ से सोनभद्र अपना बॉर्डर शेयर करता है और सोनभद्र चार अलग-अलग राज्यों से अपना बॉर्डर शेयर करता है, सीमा साझा करता है। मतलब उसमें आपका मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड है और बिहार है। तो इसे हमने देखा। अब इसके बाद प्रश्न संख्या 22 को देखते हैं। Which of the following bird sanctuary is located in Lakhimpur Kheri district of the state of Uttar Pradesh. Lakhimpur Kheri में कौन सा पक्षी अभ्यारण्य है बताइए। तो ये पार्वती अरंगा है, समन है, समसपुर है, या इसमें से कोई नहीं है? ये आपका डी वाला विकल्प चुन लेने में ही भलाई है क्योंकि इसमें से कोई नहीं है। ठीक है, असल में पार्वती अरंगा जो है ये आपका गोंडा में पड़ता है, समन जो है ये मैनपुरी में है और रायबरेली में है आपका समसपुर। तो इसमें से कोई नहीं होगा और हमने डी को चुना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या 23 को देखें। Which of the following city of state of Uttar Pradesh is situated in bank of the river Ganga. अब यहाँ ये लेफ्ट और राइट वाला कॉन्सेप्ट नहीं पूछा है, नहीं तो प्रश्न जो है वो कट, आपका कठिन हो जाएगा। मतलब गंगा के दाहिने तट पे कौन सा है, गंगा के बाएं तट पे या यमुना से भी रिलेटेड ऐसा पूछा जा सकता है। तो अगर टफ पेपर बनाना होगा मॉडरेट और ईजी वाले लेवल से ऊपर ले जाकर, तो उसमें ये काम किया जा सकता है। फिलहाल आप बताएं इसमें से कौन सा गंगा के तट पर स्थित है। तो गढ़मुक्तेश्वर है, कौशाम्बी है, पीलीभीत है और मगहर है, यानी संत कबीर नगर है।
तो तेईसवां जो आप देख रहे हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें से ए वाला, गढ़ मुक्तेश्वर। गढ़ मुक्तेश्वर जो है ये गंगा के तट पे है, बाकी यमुना नदी के तट पे है कौशाम्बी, गोमती के तट पे पड़ता है पीलीभीत, राप्ती के तट पे पड़ता है मगहर और हिंडन के तट पे पड़ता है मेरठ। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न की ओर जो कि है चौबीसवां। निजामुद्दीन औलिया नगर के नाम से किस नगर को जाना जाता है बताएं। तो ये अमरोहा डिस्ट्रिक्ट है, जौनपुर है, गाजीपुर है या बदायूं है। प्रश्न संख्या चौबीस, सही जवाब इसका क्या हो जाएगा? बदायूं, इन्हें कहा जाता है निजामुद्दीन औलिया नगर। बाकी जो है उनके भी अपने अपने नाम है, जैसे अमरोहा के लिए ज्योतिबा फुले नगर, जौनपुर के लिए शिराज हिंद, ये मध्यकालीन जो दौर था मतलब मेडिवल टाइम पीरियड, उस समय शिक्षा और संस्कृति का अमूल्य केंद्र हुआ करता था जौनपुर। इसके बाद चंद्रशेखर आजाद नगर कहा जाता है उन्नाव को, गाजीपुर को काशी की जुड़वा बहन कहा जाता है, लौरी काशी कहा जाता है। बदायूं को हमने पकड़ लिया। अब इसके बाद चलते हैं पच्चीसवें को देखते हैं। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि गलत विकल्प कौन सा है बताइए। ठीक है, जो रॉन्ग ऑप्शन है वो आपको चुनकर या इनकरेक्ट ऑप्शन है उसको चुनकर आपको बाहर करना है। तो दशावतार टेम्पल आपका ललितपुर में पड़ता है, भीतरगांव टेम्पल जो है ये कानपुर देहात में पड़ता है, अर्बन एरिया में नहीं। और आपका झारखंडेश्वर मंदिर जो है वो हापुड़ में पड़ता है। झारखंडेश्वर अब नाम से थोड़ा कंफ्यूजन। इसके अलावा सप्त मातृका की जो मूर्तियां हैं वो कन्नौज में पाई जाती हैं। अब आप बताइए इसमें गलती कहाँ पर है? तो सही जवाब इसका बी हो जाएगा। ये भीतर गांव वाला जो दिया है ना यही गड़बड़ है, बाकी सब तो ठीक ही दिखाई देता है। भीतर गांव गुप्त, गुप्तकालीन मंदिर है और ये कानपुर नगर में पड़ता है, ना कि कानपुर देहात में। यहाँ पर कानपुर नगर होना चाहिए था, बाकी सब सही है। अब यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा लोक नृत्य जौनपुर के कहारों के द्वारा किया जाता है। कहार समुदाय जो है, जो कि पहले के समय में पालकी और डोली ढोने का काम किया करते थे, तो इनके द्वारा किया जाता है। ये लोक नृत्य है, आप देखिए पाई डंडा है, चरकुला है, चौरसिया है और नटवरी है। इसमें क्षेत्र भी दे दिया है जौनपुर, ताकि आप आराम से पहचान सकें। तो 26 जो है ना इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, ये चौरसिया है। चौरसिया जो है ये लोक नृत्य है और जौनपुर के जो कहार कम्युनिटी के लोग होते हैं वो इसे किया करते हैं। प्रश्न संख्या 27 को देखते हैं। यहाँ ध्यान दीजिएगा, कुम्हार और कहार में फ़र्क होता है। आप में से जो ग्रामीण परिवेश के हैं वो अच्छी तरह से जानते हैं, और अगर नहीं है तो आपको बनना पड़ेगा क्योंकि आप ग्राम विकास अधिकारी बनने जा रहे हैं, तो गांव से तो आपको जुड़ना ही पड़ेगा। इसके बाद देखते हैं प्रश्न संख्या 27 को। रामपुर घराने के सितार वादक हैं, इनका नाम है अलाउद्दीन खां, और इसमें से उनका नाम तो दे दिया है, उनके शिष्य का नाम आपसे पूछा जा रहा है। माफ कीजिएगा, यहाँ पर ये रामपुर घराने के सितार वादक हैं, इनका नाम है अलाउद्दीन खां, और ये किसके शिष्य थे ये आपसे पूछा जा रहा है, यानी गुरु का नाम पूछा जा रहा है और चेले का नाम दिया हुआ है। तो चेले का नाम है अलाउद्दीन खां, इनके गुरुजी कौन थे बताइए। रामपुर घराना दे दिया है ताकि आप आराम से पहचान सकें, और सितार वादन से इनका संबंध है, ये भी यहाँ मालूम हो गया। तो नीचे जो विकल्प दिए हैं उसमें से आप किसको पकड़ेंगे? ये पंडित रविशंकर है। सितार से आप बहुत आराम से रविशंकर जी को जोड़ सकते हैं और इसीलिए सी वाला ऑप्शन इसका परफेक्ट हो जाएगा। इनकी पुत्री अनुष्का शंकर जो है वो भी सितार वादन में एक्सपर्ट।
इसके बाद देवी पाटन मेले की बात हो रही है, ये कहाँ पर आयोजित होता है, जिला कौन सा है बताइए। पाटन देवी का जो मंदिर है वहाँ पे आयोजित होता है। और 28 जो है इसका राइट आंसर इसमें से ध्यान से अगर आप देखें तो न तो सहारनपुर होगा, न शाहजहाँपुर होगा, न जौनपुर होगा। ये कहाँ पर लगता है? बलरामपुर में लगता है। तो इसमें से हम डी को चुनते हैं, नॉन ऑफ दीज. इसके बाद प्रश्न संख्या 29 पूछा गया कि उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सा शहर सेंसस 2011 के जो डाट का जो डाटा था उसके हिसाब से सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला शहर था। सबसे ज़्यादा वाले जिले को हमने देखा था, अब यहाँ शहर की बात हो रही है, वो भी सबसे कम जो पॉपुलेशन डेंसिटी वाला है उसको आपको देखना है। तो हमीरपुर है, ललितपुर है, सोनभद्र है और महोबा है। तो 29 को आप ध्यान से देखें तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा इसमें से बी वाला, ललितपुर। ठीक है, सबसे कम पॉपुलेशन डेंसिटी यहीं पर रिकॉर्ड की गई थी और ये थी मात्र 242। एक वर्ग किलोमीटर के विस्तारित क्षेत्रफल में 242 लोग ही आमतौर पे रहा करते हैं। बाकी जितने भी हैं वो इससे ज़्यादा रखते हैं, जैसे सोनभद्र जो है वो सेकंड पोजीशन पे आएगा कम के मामले में, उसके बाद हमीरपुर है, फिर अंत में महोबा है। इसके बाद प्रश्न संख्या 30। अब ये वन सर्वेक्षण रिपोर्ट यानी फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट है 2021 वाली, ये द्विवार्षिक रिपोर्ट होती है। द्विवार्षिक का मतलब यह है कि दो साल के अंतराल पे प्रकाशित होती है। तो 2017 में प्रकाशित हुई, 2019 में, उसके बाद 2021 में, और 2021 के बाद अब नंबर है 2023 का, लेकिन आपकी परीक्षा तब तक हो गई रहेगी, तो अभी पुरानी वाली ही पढ़नी पड़ेगी। आप बताएँ कि उत्तर प्रदेश राज्य के कौन से जिले में वनावरण में यानी फॉरेस्ट कवर में सबसे अधिक कमी दर्ज की गई, जहाँ पे सबसे ज़्यादा गिरावट आई है वो आपको देखना है। तो यहाँ कुछ जिलों के नाम दिए हैं और इसका जो सही जवाब है वो इसमें ए हो जाएगा, ये सोनभद्र है। सोनभद्र जो कि वनावरण के मामले में जाना जाता था, वहाँ पे सबसे अधिक कमी दे, देखने के लिए मिली है। इसके बाद इकतीसवें प्रश्न को देखें, अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस आप ये बताइए कि highest percentage of rural population कहाँ पे है। यहाँ राज्य का नाम दिया है, तो राजस्थान, झारखंड, बिहार और हिमाचल, ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक कहाँ पे है। तो इकतीसवां आपने देखा, करेक्ट आंसर इसका हिमाचल हो जाएगा। हिमाचल में जो ग्रामीण आबादी है वो सर्वाधिक है और ग्रामीण आबादी के ज़्यादा होने का मतलब आप समझ रहे हैं, ये अच्छी स्थिति है। शहरों का बढ़ना ये नकारात्मकता को दिखाता है, उससे हम विकास का एक मॉडल तो प्राप्त कर लेते हैं लेकिन अपनी प्रकृति को डिस्ट्रक्ट कर रहे होते हैं। तो गाँवों की स्थिति अच्छी है। इसके बाद प्रश्न संख्या बत्तीस को देखते हैं। कृष्णराज सागर, ये एक डैम का नाम है, अच्छा नाम है। आपको ये बताना है कि ये कौन सी नदी पर बना हुआ है, नदी का नाम इसमें से सेलेक्ट करिए। तो ये कृष्णा, कावेरी, महानदी और तुंगभद्रा दक्षिण भारत की प्रायद्वीपीय नदियां हैं। आप बताएं इसमें से कौन सा होगा। करेक्ट आंसर इसका बी हो जाएगा, कावेरी। ठीक है, कावेरी पर बना हुआ है, इसकी लोकेशन है कर्नाटक राज्य, तो राज्य का नाम भी आपको पता होना चाहिए।
तैंतीसवें को देखते हैं, विश्व के भूगोल में थोड़ा सा देख लेते हैं। तो कहा गया कि कौन सा ऐसा डेजर्ट है, मरुस्थल है, जो कि एक से अधिक देशों में फैला हुआ है, इसका विस्तार जो है वो एक से ज़्यादा देशों में है। तो यहाँ पर गोबी डेजर्ट है, कालाहारी है, तकला मकान है और काराकुम है, सारे जाने पहचाने हैं। लेकिन इसमें एक से ज़्यादा देश में फैला कौन सा है वो आपको देखना होगा। तो थर्टी थ्री जो है ना, इसका राइट आंसर इसमें से गोबी हो जाएगा। गोबी मरुस्थल जो है ये काफ़ी बड़ा है, इसका विस्तार बहुत ज़्यादा है और ये पूरा मंगोलिया और चीन को कवर करता है, चीन के एक बड़े हिस्से को कवर करता है। तो हम गोबी को इसमें से चुनते हैं। बाकी कालाहारी को आप जानते ही हैं बोत्सवाना में है। चीन का जो सिकियांग प्रांत है वहाँ पे आपका तकला मकान है और काराकुम जो है ये तुर्कमेनिस्तान में पड़ता है। प्रश्न संख्या चौंतीस को देखते हैं। महाबलेश्वर महाराष्ट्र में है और ये कहा गया है कि निम्नलिखित में से किस नदी का यहाँ पर उद्गम स्थान है, यहाँ से कौन सी नदी उत्पन्न होती है बताइए। तो कावेरी, नर्मदा, गोदावरी और कृष्णा। सही जवाब इसका हो जाएगा इसमें से डी वाला, कृष्णा। ठीक है, गोदावरी को तो आप जानते ही हैं, नासिक महाराष्ट्र से, मतलब महाराष्ट्र से ही उद्गम होता है, लेकिन नासिक से होता है। महाबलेश्वर से निकलती है कृष्णा। बाकी कावेरी जो है ये पश्चिमी घाट कर्नाटक क्षेत्र से निकलती है। नर्मदा का आप जानते ही हैं मध्य प्रदेश अमरकंटक। ठीक, तो हम इसमें से कृष्णा को चुनते हैं और हमारा जो डी वाला ऑप्शन है वो परफेक्ट। प्रश्न संख्या पैंतीस, कौन से जलप्रपात का नाम बदलकर महात्मा गांधी जलप्रपात कर दिया गया है? उसका पुराना नाम हटाकर उन्हें गांधी जी का नाम दे दिया गया। तो बताइए ये पुराना नाम क्या था, इसमें चुनना होगा आपको। दूध सागर है, जोग है, कुंचिकल है और चचाई है। ये सब वाटरफॉल है और थर्टी फाइव आप देख रहे हैं, करेक्ट आंसर इसका जोग हो जाएगा। जोग या गरसोप्पा इसको कहा जाता था, ये वाटरफॉल, इसका नाम चेंज करके महात्मा गांधी जलप्रपात कर दिया गया है। इसकी लोकेशन कर्नाटक के शिमोगा डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है, सागर तालुका है, वहाँ पे स्थित है। तो बहुत ज़्यादा आप ग्राम, पोस्ट और पते पर मत जाइएगा, राज्य और स्थान का नाम पर्याप्त है। तो इसमें से जोग हो जाएगा। इसके बाद थर्टी सिक्स को देखते हैं, यहाँ इनकरेक्ट ऑप्शन आपको चुनना है, जो गलत है उसकी तलाश करिएगा। दोदा बेटा पर्वत शिखर जो है ये तमिलनाडु राज्य में पड़ता है। संदकफू जो है ये भी एक माउंटेन पीक का नाम है, मिजोरम में है। गुरु शिखर आपका राजस्थान में है और धूपगढ़ की चोटियां पाई जाती हैं मध्य प्रदेश में। तो अब इसमें गलती कहाँ पर है जरा ढूंढ कर बताइए। तो थर्टी सिक्स जो है ना, इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें से बी वाला। ये संदकफू जो दिया हुआ है ये असल में पश्चिम बंगाल में है, इसकी लोकेशन है वेस्ट बंगाल में, न कि मिजोरम में। बाकी जितना दिया है वो सब सही है। प्रश्न संख्या सैंतीस को देखते हैं। यहाँ पर अनुच्छेद एक सौ पैंसठ यानी आर्टिकल 165 की बात हो रही है, उसके अंदर हम किस प्रावधान को देखते हैं, उसके अंदर कौन सा प्रोविज़न दिया हुआ है, एक्चुअली आपको वो सेलेक्ट करना है। तो इसमें देखें कि कंट्रोलर और ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया इसके अंदर मौजूद है, या एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट की इसमें बात की गई है, या special address by the president जो होता है, या special address by the governor, दोनों की बात की गई है। इसमें से देखें और बताएं कौन सा विकल्प होना चाहिए। एक सौ पैंसठवें आर्टिकल में असल में है क्या?
तो थर्टी सेवन और इसका जो सही जवाब है वो इसमें बी हो जाएगा, एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट की बात की गई है, ठीक है, राज्य का महाधिवक्ता, उसका प्रावधान किया गया है एक सौ पैंसठवें में। बाकी अगर नियंत्रक और महालेखा परीक्षक यानी कंट्रोलर और ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया जो है वो 148 में है, आर्टिकल 148 में इसका प्रावधान है। राष्ट्रपति का जो अभिभाषण है उसका प्रावधान हम देखते हैं सत्तासीवें अनुच्छेद में, और राष्ट्रपति का ही प्रतिनिधि होता है राज्य में राज्यपाल यानी गवर्नर, तो उसके लिए जो विशेष अभिभाषण का प्रावधान है वो 176 में, और इसे तो आपने देखा ही। इसके बाद 38 को देखते हैं। यहाँ पर कहा गया कि under which of the following amendment act the constitutional status has been confer to the National Commission for Backward Classes. पूछा गया कि कौन सा संशोधन किया गया था संविधान में जिसके द्वारा राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस यानी संवैधानिक दर्जा दिया गया। ध्यान दीजिएगा, ये संवैधानिक संस्था है, कौन सी वैधानिक है, कौन सी अर्धन्यायिक है, कौन सी संवैधानिक है, ये सब मालूम होना चाहिए। तो ये संवैधानिक संस्था है राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, कौन सा संशोधन इसके लिए किया गया था बताइए। तो 38 आप देख रहे हैं, राइट आंसर इसका सी हो जाएगा। ये 102वें नंबर का अमेंडमेंट था और समय था 2018 का, इसे संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। प्रश्न संख्या उनतालीस, यहाँ कहा गया कि ऑब्जेक्टिव रिजॉल्यूशन यानी उद्देश्य प्रस्ताव इसको कहा जाता है, ये ऐतिहासिक है कई मायनों में। तो जवाहरलाल नेहरू के द्वारा इसको पेश किया गया था, पेश करने वाले व्यक्ति का नाम भी पूछा जाता है, तो ये आप ध्यान दीजिएगा। और तारीख क्या थी वो आपको बताना है, कौन से समय में इसको पेश किया गया था संविधान सभा के सामने, और संविधान सभा इसको स्वीकार भी करती। तो समय क्या है, 7 दिसंबर 1946 है, 13 तारीख है दिसंबर की 1946 में, 22 तारीख है कि 23 तारीख। तो 39 को आप देख रहे हैं और इसका जो सही जवाब है वो इसमें बी हो जाएगा। ये 13 तारीख थी दिसंबर की 1946 में, और संविधान सभा इसको स्वीकार भी करती है। जवाहरलाल नेहरू के द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव को पेश किया जाता है, बाद में ये प्रस्तावना का आधार बनता है। इसके बाद प्रश्न संख्या 40 को देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि समवर्ती सूची से संबंधित प्रावधान कौन से देश से लिए गए हैं। मतलब तीन तरह की लिस्ट होती है, आप जानते हैं, यूनियन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है और कॉन्करेंट लिस्ट है। कॉन्करेंट लिस्ट में वो सब्जेक्ट दिए होते हैं, वो विषय मौजूद होते हैं जिस पर केंद्र और राज्य दोनों ही कानून बनाकर अपना अधिकार जमा सकते हैं, है ना। तो समवर्ती सूची का प्रावधान हमने कौन से देश से लिया है, मतलब सीखा कहाँ से है, वो देखिए और बताइए। तो प्रश्न संख्या 40, सही जवाब इसका हो जाएगा डी वाला। इसमें से तो कोई नहीं है, न तो कनाडा है, न आपका संयुक्त राज्य अमेरिका है, न जर्मनी ही है। समवर्ती सूची का जो प्रावधान है वो हमने ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया है, ऑस्ट्रेलियन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है, इसे आप याद रखिएगा। बाकी रशियन कॉन्स्टिट्यूशन से हमने मौलिक कर्तव्य लिए हैं जो कि बाद में संविधान में जोड़ा गया है। मौलिक अधिकार का जो फंडा है वो हमने अमेरिकी संविधान से लिया है। इसके बाद 41 को देखते हैं। यहाँ पर पूछा गया कि यह निर्णय करने की शक्ति किसके पास है कि कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं। अब ध्यान दीजिएगा कि धन विधेयक पर केवल और केवल जो अधिकार है वो लोकसभा का ही चलता है, राज्यसभा इस मामले में बेबस होती है, वो कुछ नहीं कर सकती, कुछ समय के लिए अटका सकती है लेकिन इसे रोक नहीं सकती।
तो डिक्लेयर करने का अधिकार किसके पास होना चाहिए? इसमें ध्यान से विकल्प को देखेगा, प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट के पास होगा, या जो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं, चीफ जस्टिस हैं, उनके पास होगा, या लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर के पास होगा, या इसमें से कोई नहीं। तो 41 जो है इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। अगर यहाँ पे ये दिया होता, मतलब कई तरह के विकल्प हैं, तो विकल्प को बारीकी से पढ़ना आवश्यक था। डी को हम इसलिए चुनते हैं क्योंकि कोई भी इसमें से परफेक्ट नहीं है। असल में लोकसभा के अध्यक्ष को ये तय करने की शक्ति है। यहाँ पे प्रोटेम स्पीकर देकर काम गड़बड़ कर दिया है, सिर्फ स्पीकर दिया होता तो काम ठीक रहता। ठीक है, तो प्रोटेम स्पीकर तो शपथ इत्यादि दिलवाने का काम करता है लोकसभा के गठन के समय, लेकिन यहाँ पर बात हो रही है धन विधेयक की, तो कोई भी विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं, इसको तय करने का काम स्पीकर का होता है, और स्पीकर जो है वो सत्ताधारी पार्टी का ही होता है आमतौर पर। ठीक, तो इसमें पूरी तरह से सत्ता पक्ष का जोर चलता है, और आमतौर पर यह भी देखा गया है कि नेता इसका दुरुपयोग भी करते हैं। आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं। इसका करेक्ट आंसर डी था हमारा। प्रश्न संख्या बयालीस को देखिए, राष्ट्रीय उद्यान इसमें से कौन सा ऐसा है जो कि केंद्र शासित प्रदेश में है? प्रदेश का नाम आपको नहीं पूछा है, लेकिन ये पूछा है कि इसमें से कौन सा यूनियन टेरिटरी में है, स्टेट में नहीं है। तो मुरलेन है, गुगामल है, पेरियार है और हेमिस है। एग्जैक्टली आपको पता होना चाहिए कौन सा कहाँ पे है। तो बयालीसवां जो आप देख रहे हैं, इसका सही जवाब इसमें से हेमिस हो जाएगा, हेमिस हाई। आप जानते ही हैं कि जम्मू कश्मीर से विशेष राज्य का दर्जा वापस लेके उसे दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया। एक हिस्सा लद्दाख, वो अलग केंद्र शासित प्रदेश, और जम्मू कश्मीर उससे छोटे आकार का एक अलग केंद्र शासित प्रदेश। तो अब इसमें से हमारा जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा, क्योंकि हेमिस हाई पहले तो पड़ता था जम्मू कश्मीर में, लेकिन विभाजन के बाद ये चला गया है लद्दाख में, काफ़ी ऊंचाई पे। बाकी मुरलेन जो है ये आपका पड़ता है मिजोरम में, महाराष्ट्र में है गुगामल और केरल में है पेरियार। प्रश्न संख्या तिरालीस को देखते हैं। शून्य भेदभाव दिवस, जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे, इसको किस दिन मनाया जाता है? इसको मनाने की जो तारीख है वो आपको बतानी है। 20 मार्च है, 1 मार्च है, 2 फरवरी है और 5 दिसंबर है। तो 43 करेक्ट आंसर इसका बी हो जाएगा। ये अंतर्राष्ट्रीय दिवस जो होते हैं ना, मनाए जाते हैं, इनके विषय में पूछा जाता है। तो करेक्ट आंसर इसका बी हो जाएगा। ये 1 मार्च, मार्च की जो पहली तारीख होती है उस पर मनाया जाता है। और वर्ल्ड स्पैरो डे यानी गौरैया दिवस जो है ये मनाया जाता है 20 मार्च को। 2 फरवरी को तो आप जानते ही हैं वेटलैंड डे मनाया जाता है, आर्द्रभूमि दिवस, क्योंकि रामसर समझौते पे हस्ताक्षर उसी दिन हुआ था। और मृदा दिवस मनाया जाता है 5 दिसंबर को। प्रश्न संख्या 44 को देखते हैं। यहाँ पर कुछ दर्रों के नाम दिए हैं और राज्य का नाम साथ में मैच किया हुआ है। इसमें से कोई एक गलत है और गलत जो है उसी की तलाश आपको करनी है। तो बोमडिला है, जेलेपला है। बोमडिला की लोकेशन दी है अरुणाचल, जेलेपला की सिक्किम, मुलिंगला की उत्तराखंड और बड़ा लाचा की है, बड़ा लाचा ला दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ला और पास एक साथ नहीं लिखेंगे। तो बड़ा लाचा ला जो है ये आपका जम्मू कश्मीर में है। अब इसमें आप देखें गलती कहाँ पर है।
तो गलती इसमें दोस्तों डी वाले में है, ठीक है। डी वाला ऑप्शन जो बड़ा लाचा दिया हुआ है ना, बड़ा लाचा कहाँ पे है? ये आपका हिमाचल में पड़ता है, न कि जम्मू कश्मीर में। बाकी जितनी चीज़ें हैं वो परफेक्ट। प्रश्न संख्या 45 को देखते हैं। गलत विकल्प का आपको चयन करना है। तो largest fresh water lake in India ये वुलर है। लॉन्गेस्ट लेक जो भारत की है वो वेम्बानद है। लार्जेस्ट इनलैंड साल्ट लेक जो है ये सांभर है, यहाँ से नमक निकालने का काम होता है। नॉन ऑफ दीज. अब इसमें गलती ढूंढनी थी, तो गलती कहीं नहीं है, गलती आप ढूंढेंगे कहाँ से? डी वाला ऑप्शन इसका इसीलिए परफेक्ट हो जाता है। प्रश्न संख्या 46 को देखते हैं। Highest increase of the mangrove cover, माफ कीजिएगा, in the mangrove cover have been recorded in which of the following state as per the India state of forest report 2021। Bharat की जो वन सर्वेक्षण रिपोर्ट है 2021 वाली, उसी के आधार पे मैंग्रोव कवर में कहाँ पे सबसे ज़्यादा वृद्धि दर्ज की गई, ये आपको इसमें से राज्य के आधार पे चुनना है। कौन से राज्य में मैंग्रोव का दायरा बढ़ा है? तो 46 करेक्ट आंसर इसका सी हो जाएगा, ओडिशा। ठीक है, मैंग्रोव के आवरण में वृद्धि दर्ज की गई है, ओडिशा उसमें पहले स्थान पे आता है। ओडिशा में 8 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि दर्ज की गई। उसके बाद महाराष्ट्र होगा और उसके बाद कर्नाटक होगा। इसके बाद 47 को देखें, यहाँ पर कहा गया कि while working in text document of M S Word, Microsoft Word, it selected the entire paragraph by default when you, अब इसमें आप क्या करते हैं तो ये पूरा जो इंटायर पैराग्राफ है वो सेलेक्ट हो जाता है, माउस के थ्रू आप ये काम करते हैं। तो आप सिंगल क्लिक करते हैं माउस पे, डबल क्लिक करते हैं, ट्रिपल क्लिक करते हैं या ड्रैग और ड्रॉप करते हैं, तब ऐसा होता है। कंप्यूटर ऑपरेट करते हैं तो आप इन चीज़ों को जानते हैं। बताइए इसमें से कौन सा होगा? करेक्ट आंसर इसका सी हो जाएगा। ट्रिपल क्लिक करना पड़ता है। एम एस वर्ड के टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में जब आप काम कर रहे होते हैं तो ट्रिपल क्लिक अगर आप करते हैं तो डिफ़ॉल्ट के रूप में पूरा पैराग्राफ जो है वो सेलेक्ट हो जाता है, काम आपका आसान हो जाता है। इसके बाद 48 को देखें, यहाँ पर कहा गया कि which of the following memories non volatile memory. Volatile और नॉन वोलाटाइल आपको पता होना चाहिए कौन सी किस में आती है। तो नॉन वोलाटाइल मेमोरी इसमें से कौन सी है? रैम है, रोम है या फिर एच डी डी है, इसमें से कौन सा होगा? और सही जवाब इसका बी हो जाएगा। प्राइमरी मेमोरी रैम होती है, वोलाटाइल मेमोरी होती है। रोम जो है वो नॉन वोलेटाइल मेमोरी है और सेकेंडरी मेमोरी के तौर पे हम सीडी या फिर एचडीडी जैसी जो चीज़ें होती हैं उसको देखते हैं। ठीक है, तो इसमें से हम चुनेंगे किसको? बी वाले ऑप्शन को यानी रोम को। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, प्रश्न संख्या उनचास। कहा गया आगे ही एक ब्लैंक स्पेस छोड़ के कि एक ऑफिस या बिल्डिंग के सभी कंप्यूटरों को नेटवर्क से जोड़ने की ये बेतार प्रणाली है, इसे क्या कहा जाता है? इसे व्लैन कहा जाता है, वैन कहा जाता है, मैन कहा जाता है या डब्ल्यू मैन कहा जाता है। ये नेटवर्किंग प्रणाली जो आप पढ़ते हैं ना, उसी का प्रश्न है, देखें और बताएं।
तो 49 जो है इसका राइट आंसर इसमें से ए हो जाएगा, इसे व्लैन कहा जाता है। एक वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है, इसका पूरा नाम है वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क। इसके माध्यम से ऑफिस या जो एक बिल्डिंग है पूरी, उसके कंप्यूटरों को एक नेटवर्क में जोड़ा जाता है। प्रश्न संख्या अंतिम यानी पचासवां, विंडो को मैक्सिमाइज करने के लिए कौन सी फंक्शन की का इस्तेमाल किया जाता है? फंक्शन की जो है वो एफ से डिनोट की जाती है, तो इसमें आपको एफ का नंबर सेलेक्ट करना पड़ेगा, ये कौन सी? तो कीबोर्ड पे अगर आप देखें तो एफ इलेवन या विंडोज़ लोगो कुंडी कुंजी जो होती है, मतलब उस पर विंडो का लोगो बना होता है, या अप एरो कुंजी जो होती है, इनको एक साथ मैक्सिमाइज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो इसमें से हम एफ इलेवन को चुनेंगे, विंडो को मैक्सिमाइज करने के लिए हम एफ इलेवन का यूज़ करते हैं। और यहाँ पे ये मॉक समाप्त होता है। ऐसे कई सारे आपको मिलते रहेंगे, हमारे साथ बने रहिए। इसमें इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।